हेलो स्टुडेंट्स, वेल्कम्ट्स आप्टिक इस एडिशन और सब्रेक्षिन आज हम एडिशन और सब्रेक्षिन सिखेंगे फौर डिजिट्स के अंदर, कैसे करने हैं देखिए, सबसे पहले हमारे पास कोई सम है, हम उसको एड कैसे करने हैं निखी आड कैसे करते हैं, फर्स स्टेट्मेंट हमारे पास यह है, हमारे पास यह नमबर 4 डिजिट के अंदर है, यह नमबर 3 डिजिट में है 8, 7, 2, 5, जो 3 डिजिट नमबर आ रहा है हमारे पास हम उसको पीछे से राइट करना स्टार्ट करेंगे 7, 0, 9 अब इसको प्लस करेंगे, कैसे करेंगे दिखिए 5 और 7 में आड करते हैं, तो क्या आ रहा है हमारे पास 12 और 1 कैरी आ रही है 1 और 2, 3, 3 में 0 आड करेंगे, 3 यहाँ पर कोई कैरी नहीं आ रही, 9 और 7 कितने होते हैं, 16 यहाँ पर 1 कैरी आ रही है, 8 और 1, 9 तो इस तरह से हम आड करते हैं, कोई 4 डिजिट नमबर है, यह 3 डिजिट नमबर है तो Next हम देखिए, second part हम कैसे करते हैं Second part में 3 numbers हैं आपके पास, उनको एड करना है 5, 1, 1, 3 पीछे से ही write करना start करें, कभी भी problem नहीं आएगी, some wrong नहीं होगा यह number है, 8, 3, 6 पीछे से write करेंगे तो आगे वाला space छोड सकते हैं दिखी कैसे plus कर देए 9, 3, 12, 12 और 8, 20 2 आरी है carry 2 और 1, 3 3 और 9, 12 12 और 3, 15 1 carry आरी है, 1, 1, 2 2 और 9, 11 11 और 6, 17 1 carry आरी है, 5, 1, 6 और 1, 7 तो यह आपका answer है Okay, subtract देखो कैसे करते है देखो इसमे तो add आरहा है तो हमने तीनों को write कर दिया सबसे पहले once, यह second number पर यह और third पर यह addition में तो कोई दिक्कत नहीं होती subtraction में जो statement आती है हमें इसको देखना होता है ध्यान से कि कौनसी statement पहले write की जाएगी उपर write की जाएगी और हमने subtract किस में से करना है subtract this number from this इसमें जो from का number है कि इस number में से इसको subtract करना है तो यह number हम पहले write out करेंगे ओके यह number हम बाद में करेंगे चाहे वो number three digit है या four digit है पीछे से ही write करना start करेंगे ओके 10 में से 9 1 0 का इदर से लेंगे 1 तो इसको 10 बना लेंगे 10 में से 9 1 यहाँ पर इदर से 1 लिया था तो यहाँ पर क्या रह गया 10 का 9 रह जाएगा 9 में से 9 0 ऐसे इदर भी 9 रह जाएगा 9 में से 9 0 5 में से यहाँ पर क्या बन जाएगा 5 5 में से 4 तो यह है आपका अंसर अंडर्स्टेंड एडिशन और सब्रेक्शन कैसे होता है तो आपके इसके बाकी अधर पार्ट जो है वो आपको खुद सॉल्व करने हैं आपको PDF मिल जाएगा उसमें आपने स्टेटमेंट को देखके उसको कियरफुली जो है अडिशन और सब्रेक्शन को सॉल्व करना है नेक्स्ट एक एक इसमपल और देखते हैं स्टेटमेंट वाला कॉस्टिन नमबर 4 एक्सजाइस 2 का स्टेटमेंट देखे फाइंड आउट दा सम ओग्रेटेस्ट 4 डिजिट नमबर हमने सम फाइंड आउट करना है सम मतलब एड करना है ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नमबर को और ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नमबर को देखे ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नमबर क्या होता है आपको इंट्रोडेक्शन में बताये थे greatest or smallest number greatest 4 digit number is 9999 or greatest 3 digit number is 999 हमने इनको आड़ करना है इसलिए मैंने पीछे से राइट करना स्टार्ट कर दिया इसलिए एड़ कर सकेंगे हमने क्या करना है सम फाइंड करना है दोनों का नाइन और 9 18 वन करी आरी है 9 और 9 18 और 19 हो जाएंगे यहां पर फिर 1 करी आरी है 9 और 9 18 18 और 1 19 यहां पर 1 करी आरी है 9 और 1 10 तो यह आपका आंसर होने हैं ओके वाश द वीडियो केरफुली और शॉल्व द अधर सम्स थैंक यू आपके नाइस देगा